जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो आ, क्या हाल चाल है आप लोगों के? आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज की क्लास में हम बात करेंगे अपने एक और नए चैप्टर जिसका नाम है आपका Trial Balance। तो देखो, जब आप Trial Balance की बात करते हो तो Trial Balance का मतलब ये होता है बेटा कि अब आप अपने तीसरे फेज़ की तरफ बढ़ चुके हो। अब मैं तीसरा फेज़ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब आप पहले फेज़ की बात करते हो तो आपने Account की जो डेफिनेशन पढ़ी थी, जो डेफिनेशन मैंने आपको पढ़ाई थी Account की डेफिनेशन की, जिसमें मैंने आपको बताया था कि accounting is the art of recording, मैंने आपको समझाया था accounting is the art of recording. जब आप आर्ट ऑफ रिकॉर्डिंग की बात करते हैं, जब आप किसकी बात करते हैं, रिकॉर्डिंग की बात करते हैं, तो रिकॉर्डिंग आप कैसे करते हो? जर्नल एंट्री के माध्यम से करते हो। और इस जर्नल एंट्री को कैसे परफॉर्म किया जाता है या जर्नल एंट्री का क्या बेसिक प्रिंसिपल है, क्या रूल है, क्या आपके एलिमेंट हैं, चाहे वो एसेट्स को लेकर हो, चाहे लाइबिलिटी को लेकर हो, चाहे कैपिटल, चाहे इनकम, चाहे एक्सपेंस, वो सारा का सारा आपको जर्नल एंट्री वाले पोर्शन में मैंने आपको पूरा का पूरा क्या कर रखा है बेटा, बता रखा है। तो अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आप जाके ज़रूर चेकआउट करिए, प्लेलिस्ट में एक सीक्वेंस से आपको बनाया गया है, वहाँ से आप अपना पढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद हमारा दूसरा स्टेप जिसे हम कहते हैं आपका क्लासिफिकेशन। इस क्लासिफिकेशन में अभी लास्ट लेक्चर की अगर हम बात करें तो लास्ट लेक्चर में ही मैंने आपको लेज़र के बारे में समझाया था। तो क्लासिफिकेशन के माध्यम से आप क्या करते थे, लेज़र करते थे। और अब आप अपने तीसरे स्टेप की तरफ बढ़ रहे हो और वो तीसरा स्टेप आपका क्या है, समराइजेशन। और जब बात समराइजेशन की की जाएगी तो समराइजेशन में जो सबसे पहला एलिमेंट आएगा वो आएगा आपका क्या, Trial Balance। आपका क्या आएगा, Trial Balance। और Trial Balance पढ़ने के बाद फिर आप पढ़ेंगे आपका फाइनल Account. ठीक है भैया, Trial Balance के बाद फिर आप क्या पढ़ेंगे, फाइनल Account. और इसी फाइनल Account के बाद आप तुरंत क्या करेंगे, बैलेंस शीट अपनी पढ़ेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी को हम अपना Trial Balance क्या करते हैं बेटा, स्टार्ट करते हैं। तो जब आप Trial Balance, मान लीजिए एक सवाल आया कि what is the Trial Balance, तो आप सीधा कहो कि Trial Balance is the final account of the ledger, final balance of the ledger of all account in the business. मतलब क्या है इसका? इसका मतलब ये है बेटा कि आप क्या करते थे कि जर्नल एंट्री से डाटा ट्रांसफर करते थे, कहाँ पे, लेजर में डाटा आप ट्रांसफर करते थे।
जर्नल एंट्री से डाटा आप कहाँ ट्रांसफ़र करते थे? लेज़र में ट्रांसफ़र करते थे। इस प्रोसेस को हम लोग नाम देते थे आपका पोस्टिंग। अब मैं आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि बेटा ये सारी चीज़ें आप लोग अपनी अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, ठीक है, ताकि आपको रिलेशन समझने में आसानी रहे, ठीक है। तो आपने क्या देखा कि जब हम जर्नल एंट्री से डाटा लेज़र में ट्रांसफ़र करते थे तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या नाम देते थे? पोस्टिंग नाम देते थे। अब ये जो डाटा है आपका, इस क्लासिफिकेशन वाले पोर्शन में आपने सीधी सी बात है एक ये नाम जरूर सुना होगा, क्या था आपका? बैलेंसिंग फिगर, या जिसे हम बैलेंस सीडी कहते थे, कैरी डाउन। तो अब ये जो कैरी डाउन वाला बैलेंस है, ये बैलेंस आपका ट्रांसफर किया जाएगा कहाँ पे? Trial Balance पे ट्रांसफर किया जाएगा। इसी वजह से इसे कहा क्या गया है? कहता है trial balance is the statement, trial balance is the statement that keep the record of all the final ledger balance of all account in a business. यानी जो आपका लेजर का फाइनल बैलेंस है वही आपके Trial Balance का क्या बनेगा? सिनेरियो बनेगा। क्लियर हो गया बेटा? ए, और दूसरी बड़ी बात, ये जो आपका Trial Balance है ये Account नहीं बल्कि एक क्या है? स्टेटमेंट है। कभी कभार, कभी कभी एक नंबर का सवाल ये पूछा जाता है कि Trial Balance Account है या स्टेटमेंट है, तो आप इसे बड़े प्यार से कहोगे कि सर Trial Balance आपके लिए क्या है? स्टेटमेंट है। क्लियर हो गया बेटा? स्टेटमेंट होने के बावजूद भी इसमें दो कॉलम होते हैं, एक कॉलम आपका डेबिट और एक कॉलम आपका क्या होता है? क्रेडिट होता है। बात समझ में आ गई? और ये जो Trial Balance है ये बेस होता है किसका? फाइनल Account का। ये बेस होता है आपका किसका? फाइनल Account का। यानी आप Trial Balance की सहायता से आप अपना ट्रेडिंग Account प्रिपेयर करोगे और आप अपना क्या प्रिपेयर करोगे? Profit and loss account prepare करोगे। या फिर मैं ये भी कह सकता हूं कि आप अपना बैलेंस शीट भी क्या करोगे? Trial Balance से प्रिपेयर करोगे। इतनी बात समझ में आ गई? अब देखो, इसको प्रूफ करने के लिए हम आपको एक छोटा सा फॉर्मेट समझाते हैं और फिर उसी फॉर्मेट से हम आपको ये बताएंगे कि Trial Balance बेस है फाइनल Account का। देखो हेडिंग जरा सभी लोग डालेंगे, format of trial balance, format of trial balance.
तो Trial Balance क्या होता है? Account होता है या स्टेटमेंट होता है? स्टेटमेंट होता है। क्या होता है आपका? स्टेटमेंट होता है। Account तो नहीं होता ना बेटा? हाँ ठीक है, चलो देखो, तो स्टेटमेंट होता है तो सीधी सी बात है, हम इसमें कैसे बनाएंगे देखिए ज़रा। ये हो जाएगा आपका सीरियल नंबर, ये हो जाएगा आपका पर्टिकुलर, फिर यहाँ पे आपका एलएफ लेज़र फोलियो डेबिट और ये आपका क्या क्रेडिट। इतनी बात समझ में आ गई बेटा? चलिए अब देखेंगे ज़रा, जो आपका Trial Balance है ये आपका end of the year prepare किया जाता है। कब प्रिपेयर किया जाता है? End of the year prepare किया जाता है। मतलब जो आपके लेज़र के फाइनल बैलेंस हैं, जो आपके लेज़र के क्या हैं, फाइनल बैलेंस है। और फाइनल बैलेंस कब पता चलेगा? जब साल का आखिरी होगा तभी तो फाइनल बैलेंस पता चलेगा। कुछ गलत कह रहा हूं मैं? सही कह रहा हूं ना? तो इसी वजह से हम इसे कब बनाते हैं बेटे? एंड ऑफ द ईयर बनाते हैं। ठीक है, अब देखिए जो Trial Balance है वो तीनों Account का कॉम्बिनेशन है। तीनों Account का मतलब इसमें हम रियल Account को भी दिखाएंगे, इसमें हम नॉमिनल Account को भी दिखाएंगे और इसमें हम आपका क्या दिखाएंगे बेटा, पर्सनल Account भी क्या करेंगे इसमें शो करेंगे। बात समझ में आ गई? अब रियल Account ये तो आपको अच्छे से पता है कि ये किससे रिलेटेड है, आपके एसेट से रिलेटेड है। नॉमिनल Account किससे रिलेटेड है? आपके एक्सपेंस से या आपके लॉस से, है ना, या फिर आप ये कह सकते हो कि सर प्रॉफिट, इनकम या फिर आपका क्या गेन, ये आपका रिलेट है। ठीक है, पर्सनल Account की बात करेंगे तो पर्सनल Account आपका किससे रिलेटेड है? आपके कैपिटल से रिलेटेड है और आपके लाइबिलिटी से रिलेटेड है। यानी कहने का मतलब ये है बेटा कि जब आप Trial Balance बनाएंगे तो Trial Balance में आप तीनों एलिमेंट को या तीनों Account को शो करेंगे, रियल वाले को भी, नॉमिनल वाले को भी और आपको किसको, पर्सनल वाले को भी। बात समझ में आ गई? अब यहाँ पर एक चीज़ और आपको समझनी है।
जो आपका रियल Account रहता है इसका बैलेंस क्या हम लोग बत, क्या बताया था मैंने? रियल Account का बैलेंस ऑलवेज क्या रहता है बेटा? ऑलवेज क्या रहता है? डेबिट रहता है। यानी जो आपकी एसेट्स हैं, चाहे वो करंट रहें, चाहे वो आपकी नॉन करंट रहें, चाहे वो आपकी टेंजिबल रहें या चाहे वो आपकी क्या रहें, इनटेंजिबल रहें, उनको हमें किस साइड लिखना है बेटे? डेबिट साइड लिखना है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? नॉमिनल Account की बात करेंगे तो देखो नॉमिनल Account में आपको दो बातें देखनी है। एक आपको क्या देखना है? एक्सपेंस देखना है, या जिसे आप क्या कहते हो, लॉस कहते हो। तो ये किस साइड जाता है आपका? डेबिट साइड जाता है। अगर हम इनकम की बात करें, अगर हम किसकी बात करें, इनकम की बात करें या प्रॉफिट की बात करें, तो ये बेटा आपका किस साइड जाता है? क्रेडिट साइड जाता है। बताओ ये सारी चीज़ें बताए थे कि नहीं बताए थे हम? जर्नल एंट्री में बता रखा है। और जब हम पर्सनल की बात करते हैं तो पर्सनल मतलब कैपिटल और लाइबिलिटी, तो इसका बैलेंस ऑलवेज क्या होता है बेटा? क्रेडिट होता है। यानी अगर कोई लाइबिलिटी है तो हमें उसे किस साइड दिखाना रहेगा? क्रेडिट साइड। अगर कोई एसेट्स है तो हमें उसे किस साइड दिखाना रहेगा? Debit side. अगर कोई एक्सपेंस है तो हमें उसे किस साइड दिखाना रहेगा? Debit side. बात समझ में आ गई? तो इसका मतलब ये है बाबू, देखो मैं यहाँ पे पांच पॉइंट लिख रहा हूँ, एक, दो, तीन, चार और ये आपका क्या, पांच। और वही पांचों एलिमेंट, वही पांचों क्या एलिमेंट। यानी अगर कोई एसेट्स है, अगर कोई क्या है बेटा, एसेट्स है, तो वो आपका किधर जाएगा? डेबिट साइड में। मतलब हम उसे किस तरफ ट्रांसफर करेंगे? डेबिट में। सर अगर कोई एक्सपेंस है तो वो भी किधर जाएगा बाबू? डेबिट साइड में जाएगा। क्लियर हो गया बेटे? ठीक उसी प्रकार अगर कोई इनकम है तो वो किधर जाएगा आपका? क्रेडिट साइड में पोस्ट करेंगे। अगर कोई आपका कैपिटल है, क्या है आपका कैपिटल है, तो वो आपका किधर जाएगा? क्रेडिट में जाएगा। और अगर कोई आपकी लाइबिलिटी है तो वो लाइबिलिटी भी किधर जाएगी आपकी? क्रेडिट में जाएगी। बताओ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? और एक चीज़ और है याद रखना, debit always equal to credit, हमेशा याद रखना। यानी आपका ये डेबिट बराबर होगा आपके किससे? क्रेडिट से। सर लेकिन एक बात बताओ, जब हम छोटे से थे तो हमारे गुरुजी ने सस्पेंस Account भी बताया था।
हाँ सर, हाँ सर, सस्पेंस क्या करेंगे उसका, वो कब आएगा? देखो सस्पेंस Account का मतलब क्या होता है पहले ये जानो। सस्पेंस Account क्रिएट करना बहुत बड़ी बात नहीं है बेटा, लेकिन सस्पेंस Account को रिजॉल्व करना ये बहुत बड़ी बात है। इसे कहते हैं ना कि कमियाँ खोजना बड़ा आसान काम है, लेकिन उन कमियों को सही करना बड़ा कठिन काम है। तो सस्पेंस का मतलब ये होता है कि अगर आपका कोई भी बैलेंस मैच नहीं हो रहा है, मतलब if debit is not equal to credit या credit is not equal to debit, तो what is the reason. अब इतना समय तो हमें नहीं है कि सर अभी what what is the reason find out करना है, क्योंकि अभी Trial Balance के बाद हमें फाइनल Account भी बनाना है, और आपको भी पता है कि final account end of the year बनता है। आपको भी पता है कि बैलेंस शीट भी बनानी है, वो भी एंड ऑफ द ईयर यानी पर्टिकुलर डेट पे बनती है। तो मेन हमें तो फाइनल Account का गेम खेलना है ना, ये तो बेस तैयार कर रहा हूं मैं। तो जब हम कहते हैं कि आप 90% अगर आपने सही किया है तो 90% सही होगा, 10% अगर कमी आ रही है या 10% में अभी कोई दिक्कत आ रही है तो उसको किस तरफ भेज दो, सस्पेंस में भेजो और बाद में आप उसे क्या करो, रिजॉल्व करो। मतलब सस्पेंस Account बनाना उस समय जरूरी है जब बैलेंस हमें ना पता चले कि सर ये किस कारण क्रिएट हो रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सस्पेंस Account बनाकर हमें छोड़ देना है, बल्कि सस्पेंस Account बनाकर हमें उसे क्या करना है, जीरो भी करना है। अगर आपको याद हो तो आप लोगों ने एक चैप्टर पढ़ा होगा जिसका नाम है आपका रिएक्टिफिकेशन ऑफ द एरर, या फिर आप बैंक रिकंसिलेशन नाम का एक चैप्टर पढ़े होंगे, तो उसमें आप लोग टैली करते थे बैंक रिकंसिलेशन में passbook equal to cash book, और वो डिफरेंस पता करते थे कि नहीं पता करते थे। तो वो डिफरेंस ही आपका जो आप पता कर रहे हो ना, वो एक तरीके से आप अपने सस्पेंस को ही क्या कर रहे हो, खत्म कर रहे हो। बताओ समझ में आया कि नहीं आया, इतना क्लियर हो गया? तो सस्पेंस क्या होता है, एक तरीके से एक ऐसा अमाउंट होता है जो हम सिर्फ डेबिट और क्रेडिट को बराबर करने के लिए लिख देते हैं। क्लियर हो गया बेटा जी? चलो, तो ये था आपका format of the Trial Balance। तो बिना किसी देरी के अब हम फॉर्मेट ऑफ Trial Balance की सहायता से एक छोटा सा प्यारा सा सवाल करते हैं। लेकिन उस छोटे से प्यारे से सवाल को करने से पहले आपके सामने हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। आप बताना मेरे को, देखो आ, वैसे मैंने यहाँ पे लिख रखा है, अभी आपको जब पीडीएफ भेजूंगा या जिनके पास किताबें हैं तो वो उसको अच्छे से जान जाएंगे, ठीक है। ये आपकी सुविधा के लिए मैंने एग्जाम्पल ढेर सारे लिख रखे हैं बेटा, ठीक है। चलिए कुछ बातें आपको और याद रखनी है। पहली बातें क्या बेटा, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कि जो आपका Trial Balance है इसमें कभी भी ओपनिंग कैश या ओपनिंग बैंक बैलेंस नहीं होगा। क्यों सर? क्योंकि हम तो स्टार्टिंग ही क्लोजिंग से कर रहे हैं ना। हम स्टार्टिंग किससे कर रहे हैं? मतलब क्या जो आपका बैलेंस सीडी आया था, लेजर का जो बैलेंस क्या आया था, सीडी आया था, उसी सीडी को ही तो हम ट्रांसफर कर रहे हैं। तो क्या इसमें कोई ओपनिंग का कॉन्सेप्ट आएगा क्या? इसमें कोई भी ओपनिंग का कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। बात समझ में आ गई बेटे? आगे देखेंगे। हाँ देखिए लिखा भी है क्लोजिंग कैश और क्लोजिंग बैंक आपका दिखाया जाएगा। बात समझ में आ गई। फिर उसके बाद एक चीज और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो क्या कि जो आपका क्लोजिंग स्टॉक है, इस बात को याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप फाइनल Account पढ़ेंगे तो वहां पे ये क्लोजिंग आपको सरदर्द करेगा। तो पहली बात तो ये जानिए, जैसे मान लीजिए एक सवाल आता है कि, अ, is closing balance show in the trial balance? क्या क्लोजिंग, अ, क्लोजिंग बैलेंस बोल रहा हूँ, क्लोजिंग स्टॉक, क्या क्लोजिंग स्टॉक Trial Balance में शो होता है या शो किया जाता है? तो बेटा आप आंख मूंद कर एक आंसर देना, नहीं होता है सर, नहीं होता है सर। क्लियर हो गया बेटा? तो देखो लिखा भी है इसमें, कहता है closing stock not show in the trial balance because this remaining including the opening stock and purchase of the accounting year. But, but ये शब्द देखिए, लेकिन अगर कभी, कभी भी किसी भी अवस्था में क्लोजिंग स्टॉक अगर शामिल हो गया तो हम उसे फिर एडजस्ट नहीं करेंगे। कैसे भाई? क्लोजिंग स्टॉक का फॉर्मूला क्या होता है ये बताइए। क्लोजिंग स्टॉक का फॉर्मूला होता है opening plus purchase minus sale. बेटा मैं COGS नहीं पूछ रहा हूं, जो डायरेक्ट एक्सपेंस ये सब अगड़म बगड़म बोल रहे हो, अरे मैं स्टॉक पूछ रहा हूं यार। मटेरियल कंजम्पशन का भी यही फॉर्मूला है, ओपनिंग प्लस परचेज माइनस आपका क्या, सेल, जितना भी आपने बेचा है, ठीक है। सेल का मतलब ये सेल प्राइस मत सोच लीजिएगा, मैं पहले बता रहा हूँ, सेल का मतलब सेल प्राइस से नहीं है, जो स्टॉक आप बेचे हैं उससे है। क्योंकि सेल प्राइस पता चला दस रुपये का खरीद के बीस रुपये में बेच दिए हो तो आप बीस रुपया घटा रहे हो, तो वो मत करना। यूनिट की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, इसकी बात कर रहा हूं बेटे, यूनिट की बात हो रही है यहाँ पे। क्लियर हो गया? तो देखो क्या लिखा है, but if opening stock and purchase remain absent, In the trial balance the adjusted purchase show in a trial balance. अब आप कहोगे कि सर ये एडजस्टेड परचेज क्या होता है, तो एडजस्टेड परचेज का फॉर्मूला ही यही है जो मैंने आपको लिखा है, ठीक है। एडजस्टेड परचेज का भी यही फॉर्मूला है, यानी आपका ओपनिंग प्लस परचेज माइनस आपका क्या, क्लोजिंग, ठीक है बेटा। तो किसी ने पूछा कि what is the formula of adjusted purchase, तो आप बता देना sir opening plus purchase plus minus आपका क्या बेटा, नहीं भाई गलत, गलत, नहीं नहीं मैंने गलत बोल दिया, गलत बोल दिया, मैंने गलत बोल दिया, ये नहीं फॉर्मूला होगा, भावनाओं में मैं बह गया। हाँ, opening plus purchase minus closing stock, minus closing stock, हाँ ये फॉर्मूला है। अरे हो जाती है गलती, हम ही इंसान हैं, ठीक है। <clears throat> कुछ बच्चे कह रहे हैं हाँ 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 ना करो यार, ठीक है, हो जाता है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो, uh, what is the formula of adjusted purchase बेटे? ओपनिंग प्लस परचेज माइनस, बात समझ में आ गई? चलिए बहुत सुंदर। अब देखिए सवाल है आपके सामने, ये दो पॉइंट समझ में आ गया सबको ना? तो अगर देखो क्या बोला मैंने कि अगर एडजस्टेड परचेज है तो इसका मतलब ये वाला फॉर्मूला लगा होगा, मतलब ओपनिंग स्टॉक भी दिया होगा और क्लोजिंग भी दिया होगा, क्लोजिंग माइनस हुआ होगा, परचेज भी उसमें ऐड हुआ होगा, ठीक ना। चलो आओ सवाल करते हैं, ये वाला नहीं करेंगे, छोटा सा है। ये क्या है भाई, देखो बेटा, हाँ इसमें देखिए, मान लीजिए आप ही जैसा कोई बच्चा है इसमें, जिसने क्या किया कि कुछ मिस्टेक कर रखी है, सेवरल मिस्टेक, कुछ मिस्टेक है Trial Balance में, क्या है वो तो देखने के बाद पता चलेगा ना भाई। आपको सिर्फ क्या करना है, एडजस्ट करना है और इसको करेक्ट करना है कि आंसर आपका सही आ जाए। तो ये आ गया आपका Trial Balance का क्वेश्चन आपको दे दिया गया। और वैसे भी देखो अगर आपको याद हो तो यहाँ पे डेबिट और क्रेडिट क्या है, अलग-अलग है ना, इसका मतलब गलती की कि नहीं की, की गलती। आइए चेक करते हैं इन्होंने क्या गलती की है। चलिए बेटा सामने देखेंगे, सभी लोग प्यार से स्क्रीन पे देखेंगे। हम्म, ऐसे देखिए कि जैसे आप पहली बार उनको देख रहे हो।
अरे अपने फोन को यार, गलत भावना में बह जाते हो तुम लोग। चलो आओ, ठीक है। <clears throat> चलो देखो, ओनर इक्विटी ये कैपिटल है, तो इन्होंने किस साइड ट्रांसफर किया है? क्रेडिट। इसका मतलब सही पोस्ट किए हैं कि नहीं किए हैं? किए हैं सर, ओके। फिर कहता है इन्होंने ड्राइंग किया, तो अगर कैपिटल क्रेडिट है तो ड्राइंग क्या होगा? डेबिट, यानी ये भी सही है, ठीक है। फिर कहता है इक्विपमेंट, इक्विपमेंट मतलब एसेट्स, तो एसेट्स किस तरफ जाती है? डेबिट साइड, भैया ये भी सही है सर, गलत क्या है फिर देखते हैं ना। सेल, सेल मतलब क्या बेटा? इनकम, तो बेटा इनकम क्रेडिट साइड जाती है, सही है, इतना सही है। फिर कहता है due to customer, due from customer, ध्यान, ध्यान से सुनिएगा, ड्यू फ्रॉम कस्टमर मतलब कस्टमर से हमें मिलना है, तो कस्टमर से हमें मिलना है मतलब ई हमारा डेटर है, और डेटर मतलब हमारी एसेट्स, और एसेट्स का बैलेंस क्या होता है? और ई का करके बैठे हैं हो, तो इसको क्या कर दें, सही है कि नहीं है? मतलब पहली गलती हमने पकड़ ली, ठीक। फिर उसके बाद परचेज, परचेज मतलब हमारा एक्सपेंस, एक्सपेंस डेबिट होता है, मतलब ई सही है। फिर कहता है परचेज रिटर्न। अच्छा एक बात बताओ, जब खरीद रहे थे तो डेबिट, जब वापस करोगे तो उल्टा हो जाएगा ना, मतलब क्या हो जाएगा? क्रेडिट। और ई देखो यहाँ गलती कर दिए हैं, तो इसके कहाँ जाएगा? क्रेडिट साइड, यानी 364 किस साइड जाएगा? क्रेडिट साइड। बताओ समझ में आया? वेरी गुड। फिर कहता है बैंक लोन, तो बैंक लोन आपकी लाइबिलिटी होती है और लाइबिलिटी का बैलेंस क्रेडिट होता है, मतलब सही है, ओके। क्रेडिटर, क्रेडिटर भी लाइबिलिटी होती है, इसका भी बैलेंस क्या होता है? क्रेडिट। भेजे किधर हैं? डेबिट, यानी इसको भेज दें हम किधर? क्रेडिट साइड में। समझ में आया बेटे? फिर कहता है टैक्स, टैक्स, टैक्स क्या होता है? एक्सपेंस होता है, और एक्सपेंस का बैलेंस डेबिट होता है, सही है कि नहीं है? सही है। कैश इन हैंड एसेट्स होता है, इसका बैलेंस क्या होगा? डेबिट, सही है। नोट पेबल, देखिए नोट पेबल को हम बिल पेबल भी कहते हैं, और बिल पेबल मतलब लाइबिलिटी, और लाइबिलिटी मतलब क्रेडिट, और ये भेजे हैं डेबिट, इसको यहाँ लिख दो, ठीक। फिर इन्वेंट्री, इन्वेंट्री मतलब क्या? स्टॉक।
और स्टॉक होता है क्या, एसेट्स, और इधर भेजे हैं ये किधर, क्रेडिट, जबकि ये किधर होगा, डेबिट साइड में ना, ठीक। अब उसके बाद रिपेयर, रिपेयर मतलब एक्सपेंस, और एक्सपेंस मतलब डेबिट, ये सही लिखे हैं। फिर कहता है रिटर्न इनवर्ड। देखिए यहां पर मैं आपको एक चीज बताऊं, देखो बेटा एक शब्द लिखा है रिटर्न, अगर लिख देता है परचेज रिटर्न तब तो आप बड़े अच्छे से समझ जाते हो, और अगर लिख देता है सेल रिटर्न तो भी आप इसको बहुत अच्छे से समझ जाते हो। लेकिन अगर ये लिख दे रिटर्न आउटवार्ड लिख दे, क्या लिख दे बेटा, आउटवार्ड। आउट मतलब बाहर ना, परचेज करोगे तभी तो भेजोगे बाहर। तो रिटर्न आउटवार्ड मतलब रिटर्न परचेज रिटर्न होता है, और रिटर्न इनवर्ड मतलब क्या होता है, सेल रिटर्न। बेटा इसको लिख लो कहीं पे, क्योंकि शब्दों की वजह से आप लोग मात खा जाओगे, ठीक है। तो, अ, रिटर्न इनवर्ड मतलब सेल रिटर्न, रिटर्न आउटवर्ड मतलब परचेज रिटर्न। तो इसका बैलेंस क्या होगा, क्रेडिट, और इसका बैलेंस क्या होगा, डेबिट। बताओ समझ में आ गया बेटा? चलिए आगे बढ़ेंगे। और अभी मैं आपको एक चीज़ और बताऊं, इस चैप्टर का बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है। तो बस आप लोग इसको अच्छे से करो, और उस बात को बताने के बाद आपका चैप्टर खत्म, ठीक है बेटा। नोट डाउन हो गया बेटा? नोट डाउन करेंगे जल्दी बेटा। एक ठो है, अ, चौपाई है, वही है वही जो राम रच राखा, तो जो राम ने रचा है वही होगा। चलिए हो गया बेटा, राम रच राखा, राम ने जो रचा है वही होगा। <laughs> चलो बेटा चलिए चले आगे, चलो बेटा आगे देखेंगे। तो देखो अब यहाँ पे रिटर्न इनवर्ड है ना, तो इसका मतलब ये क्या है आपका, सेल रिटर्न। और सेल रिटर्न का बैलेंस किधर जाता है बेटा, डेबिट। इन्होंने किधर भेजा है, क्रेडिट। तो अब आपको काम करना है, कैलकुलेटर उठाना है और बेटा जोड़ के बताना है मुझे कि अब कितना बैलेंस आ रहा है। जो गोला किया है उसको नहीं जोड़ना है, ठीक है। हाँ, ये पता चला उसको भी जोड़ दो।
पहले debit five six zero plus two eight five zero, पाँच सौ तीस प्लस बारह साठ प्लस सात सौ बीस, सात सौ बीस प्लस दो सौ छब्बीस प्लस दो सौ चौंसठ plus four six one plus nine eight, six nine six nine. ठीक है, इधर भी उतना ही आना चाहिए, one five five one plus two eight five zero plus three six four plus nine nine six plus five two eight plus six eight zero. देखो इधर भी आ गया बेटा सिक्स नाइन सिक्स नाइन। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो आप अब आप बड़े प्यार से इसको काट के अपना सिक्स नाइन सिक्स नाइन कर सकते हैं। देखो जो किताबें दे रखी हैं उसमें नहीं करना है, कॉपी में करना है। हाँ कुछ बच्चे कॉपी किताबी हम जुट गए हैं करने में, घर जाके अच्छे से करना भाई, तो समझा रहे हैं हम आपको। हाँ चलो अब ये वाला सवाल लगाते हैं बेटा, ठीक है, ये वाला हो गया ना, किसी को कुछ पूछना है? नहीं? चलो एक और सवाल लगाते हैं, ठीक है। अच्छा मैंने आपसे एक बात कही थी, अगर आपको याद हो तो मैंने कहा था बेटा कि जो आपका Trail Balance होता है वो बेस होता है किसका? फाइनल Account का। तो मैंने अभी अभी कहा भी कि मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ, तो यही वो इम्पोर्टेंट बात है कि अब हम थोड़ा सा और डिस्कस करने जा रहे हैं उसी फॉर्मेट को लेकर जिस फॉर्मेट पे हमने अपनी क्लास को स्टार्ट किया था। ध्यान से सुनना बेटा। अब आप मुझे बताइएगा कि आपको क्या बन-, देखो आपको क्या बनाना है, आपको बैलेंस शीट बनानी है, ठीक है बेटा। आपको क्या बनानी है? Balance sheet. Balance sheet में कितने एलिमेंट आते हैं बेटे? बैलेंस शीट में तीन एलिमेंट आते हैं, याद है? कैपिटल, लायबिलिटी और आपका क्या? एसेट्स। सर ये तो कुछ फॉर्मूला जैसा दिख रहा है। हाँ बिल्कुल, कैपिटल प्लस लायबिलिटी बराबर क्या होता था? एसेट्स, यानी अकाउंटिंग इक्वेशन भी यहाँ पे प्रूफ हो गया, ठीक है। चलो अब उसके बाद जब आप ट्रेडिंग Account बनाते थे, याद है बेटा ट्रेडिंग Account, और आप क्या बनाना है आपको?
Profit and loss account. Note कर लेना बेटा इसको, ठीक है। देखो ट्रेडिंग Account में हमें दो एलिमेंट की आवश्यकता होती है, एक आपकी, एक आपका क्या एक्सपेंस और एक आपका क्या बेटा इनकम, ठीक है। प्रॉफिट और लॉस में भी हमें कितने, अ, एलिमेंट की आवश्यकता होती है सर? दो, एक्सपेंस और क्या बेटा आपका इनकम। बस थोड़ा सा अंतर क्या है कि ट्रेडिंग Account में हम डायरेक्ट की डीलिंग करते हैं। किसकी डीलिंग करते हैं बेटा? डायरेक्ट की डीलिंग करते हैं। मतलब अगर कोई डायरेक्ट एक्सपेंस है तो उसे हम किस तरफ भेज देंगे? ट्रेडिंग Account में भेज देंगे। अगर कोई डायरेक्ट इनकम है तो उसे हम किस तरफ भेज देंगे? ट्रेडिंग Account में भेज देंगे। और अगर एक्सपेंस है तो डेबिट और इनकम है तो क्या आपका क्रेडिट। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? ठीक उसी प्रकार जब आप प्रॉफिट की बात करते हो बेटे, जब आप किसकी बात करते हो? प्रॉफिट की बात करते हो, तो प्रॉफिट और लॉस में हम डील करते हैं इनडायरेक्ट की। इसकी बात करते हैं बेटा इनडायरेक्ट की, यानी अगर कोई इनडायरेक्ट एक्सपेंस है तो उसे पीएल के डेबिट में, और अगर कोई इनडायरेक्ट इनकम है तो उसे पीएल के किस तरफ, क्रेडिट साइड में क्या कर दिया जाएगा, भेज दिया जाएगा। बताओ इतना समझ में आया कि नहीं आया? इतना आ गया समझ में? तो अब आप एक काम करो, अपने फॉर्मेट को जरा ध्यान से देखो। फॉर्मेट को जरा ध्यान से देखो, क्या सारे के सारे एलिमेंट एडजस्ट हो गए कि नहीं हो गए? देखो एसेट्स, एसेट्स कहाँ चला गया, कैपिटल कहाँ चला गया, बैलेंस शीट में, लायबिलिटी बैलेंस शीट में, एक्सपेंस और इनकम ये दोनों कहाँ चले गए? अगर डायरेक्ट हैं तो ट्रेडिंग में, और अगर इनडायरेक्ट हैं तो किधर चले गए, प्रॉफिट एंड लॉस में। बताओ सारे एलिमेंट सेट हो गए कि नहीं हो गए? समझ में आ गया। इसी वजह से इस Trial Balance को बेस ऑफ बैलेंस शीट या base of trading profit and loss भी कहा जाता है। बात समझ में आ गई बाबू? चलिए नोट डाउन हो गया सबका। चलिए आगे बढ़ते हैं। फॉर जैसे ये डायग्राम बनाया है वैसे अपनी कॉपी में आप लोग बना लीजिएगा। अब सवाल और करते हैं, एक दो ठे सवाल और करेंगे और फिर थ्योरी की बात करेंगे। चलिए ये वाला क्वेश्चन।
चलिए देखेंगे। तो अब आप जवाब दीजिएगा। ये वैसे ये आपके लिए होमवर्क है, लेकिन इसको मैं समझा दे रहा हूँ, आपको घर से करके इसको लाना है, ठीक है। कैपिटल जरा बताओ बेटा किधर जाएगा कैपिटल? देखिए फिर वही गलती कर दी है, किधर जाएगा? क्रेडिट। किधर जाएगा? क्रेडिट। कैश एट बैंक किधर जाएगा बेटा? एसेट्स है, एसेट्स है ना, डेबिट। फर्नीचर एसेट्स है ना, debit. Opening stock, opening stock assets है ना, डेबिट। फिर, फिर क्या है आपका? परचेज किधर जाएगा? एक्सपेंस है ना, डेबिट। इंश्योरेंस एक्सपेंस है ना, किधर जाएगा? Debit. Reserve for doubtful डेप्ट, ध्यान से सुनिए, रिजर्व फॉर डाउटफुल डेप्ट। अच्छा एक बात बताओ यार, रिजर्व बैलेंस शीट में आप लोगों ने कहीं ना कहीं ट्रांसफर किया होगा, थोड़ा सा अपने दिमाग से सोचो और इसका जवाब दो। हाँ, किधर भेजते थे? लाइबिलिटी। तो इसका मतलब इसका बैलेंस किधर लिखेंगे? क्रेडिट साइड लिखेंगे, सही है ना। फिर कहता है अनअर्न रेवेन्यू, अनअर्न रेवेन्यू मतलब एडवांस वाली, एडवांस वाली, तो ये आपकी क्या है? एसेट्स लाइबिलिटी क्या है आपकी? ये आपकी लाइबिलिटी है, तो ये किधर जाएगा? क्रेडिट साइड। बात समझ में आ गई बेटा? चलिए बहुत सुंदर। फिर कैश है, एसेट्स है, डेबिट साइड। मशीनरी है, डेबिट साइड। रेंट है, डेबिट साइड। कमीशन, देखो सिर्फ क्या लिखा है? कमीशन। अब आपके मन में आएगा कि सर क्रेडिट भेज दो, तो मैंने आपको जर्नल एंट्री में बताया था कि अगर सिर्फ ट्रांजैक्शन का नाम दिया रहेगा, उसके आगे रिसीव शब्द नहीं देगा, तो हम उसे क्या मानेंगे? एक्सपेंस मानेंगे। तो एक्सपेंस मानने की वजह से उसे हम किस तरफ भेजेंगे? डेबिट साइड। यानी अगर इसके आगे कमीशन रिसीव लिखा होता तब हम उसे क्रेडिट करते बेटा। बैड डेप्ट यानी लॉस है हमारे लिए, डेबिट साइड चला जाएगा। बैड डेप्ट का मतलब वो पैसा जो डूब गया हो। अगर आपको याद हो तो जब मैं आपको टर्मोलॉजी पढ़ा रहा था तो वहाँ पे मैंने आपको डेटर के बारे में बताया था और डेटर के साथ बैड डेप्ट और बैड डेप्ट रिकवरी के बारे में बताया था। नहीं पढ़े हो तो पढ़ लो यार। General reserve, sorry general expense debit side. फिर कहता है salary debit side. Interest receive किधर जाएगा?
इंटरेस्ट रिसीव, पैसा आ रहा है, क्रेडिट साइड, ठीक है बेटा। फिर building debit side, sundry creditor credit side, car debit side, rent and tax debit side, sale credit side, debtor debit side, closing stock किस साइड? डेबिट साइड वाले कितने हैं, हाथ उठाओ। अच्छा, क्रेडिट साइड वाले कितने हैं? अरे नालायक हो, अभी अभी एक ठो बात बताई थी। <laughs> तो ये जाएगा क्या? नहीं जाएगा। कर देते गलती और फिर कहते हो गुरुजी सस्पेंस Account. ठीक है, समझ में आ गया बेटा, समझ में आ गया। तो आगे के होमवर्क लिखो ज़रा सभी लोग। तीन, देखो पहला, दूसरा तो करा ही दिया, तीसरा, चौथा और पांचवा, इतने क्वेश्चन आपको करके लाने हैं। और जो बच्चे ऑनलाइन देख रहे हैं वो बेटा इतने क्वेश्चन करने के बाद नीचे दिए गए नंबर पे, और नंबर लिख भी दे रहा हूँ मैं, इस पे आप मुझे व्हाट्सअप करेंगे ताकि चेक तो करें कि सही है कि गलत है बेटा, ठीक है। बाकी आप सभी अपना ख्याल रखिए। अभी एक क्लास और लेंगे हम इस ट्रायल बैलेंस की, ट्रायल बैलेंस की एक और क्लास रहेगी, ठीक है। बाकी जो बचा कुचा डाउट रहेगा उसी क्लास में हम इसे ख़त्म कर देंगे। और फिर उसके बाद हम अपने नए चैप्टर जिसका नाम आपका क्या है, फाइनल Account, उसको फिर हम क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। साथ ही साथ अगर आप हमारी ऑफलाइन क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करें। और सुल्तानपुर वाले बच्चे खासकर, भाई ऑनलाइन तो एक माध्यम होता है, ठीक है, लेकिन अगर आप आ, पास है, अगर आपके शहर में ये सुविधा है, जैसे सुल्तानपुर वाले बच्चों के पास ये सुविधा है, तो आएँ क्लास लें, ठीक है, डेमो अवेलेबल है बेटा। चलिए फिर क्या ख्याल रखिए आप सभी अपना, मुझे इजाज़त दीजिए, जय महाकाल।